नमस्कार, मैं राजेंद्र Bansal Vastu सलाहकार आज आपको south facing bar and restaurant के बारे में जानकारी देना चाहूँगा। मैं आपको हमेशा ही Vastu शास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की भी जानकारी देता रहता हूँ। मेरे पास हर रोज़ बहुत सारी इंक्वायरी आती है, Bansal जी हमारे अपने इस टॉपिक पर एक वीडियो बना दीजिए, और मैं उनकी अपनी इंक्वायरी को समझते हुए उनसे बात करके उनके अपने टॉपिक पर वीडियो बना देता हूँ। आप भी अपनी साइट के प्रति वीडियो बनवाना चाहते हैं, लेआउट पे चर्चा करना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, तो आप भी निसंकोच होकर मेरे से सलाह ले सकते हैं। वीडियो बनवाने के लिए भी और लेआउट पे सलाह लेने के लिए भी आपको दो तीन काम जरूर करने होंगे। आपकी अपनी यदि बिल्डिंग बनी हुई है, आप उसके बारे में सलाह लेना चाहते हैं, सबसे पहले तो आप उसका आपने कोई प्लान बनाया है, लेआउट बनाया है, नक्शा बनाया है, मैप बनाया है, तो उसको मेरे को व्हाट्सएप कर दीजिए। आप अपनी साइट की कम से कम अपने मोबाइल से दो वीडियो जरूर बना के भेजें। वीडियो जितनी ज़्यादा क्लियर होंगी, जितनी ज़्यादा क्लियर की परिभाषा ही है, जितना उसके अंदर आप एरिया दिखा सकते हैं, दीवारें भी, सीलिंग भी, फर्श भी, कहाँ क्या चीज़ रखी हुई है, किस तरीके से रखी हुई है, ये आप अपने मोबाइल से बोलते हुए वीडियो बनाते हुए चले जाएं और कंटिन्यूटी में वीडियो बनाएं। आपको लगता है वीडियो लंबी हो रही है तो वीडियो को वहीं रोक दें, उसके बाद वहीं से दूसरी वीडियो बना लें, क्योंकि व्हाट्सएप पर बहुत लंबी वीडियो आती नहीं है। आपकी साइट एक वीडियो में कंप्लीट हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होती तो दो बना लें, और फिर भी नहीं होती तो तीन भी बना सकते हैं, चार भी बना सकते हैं। इसी के साथ में आपको एक काम जरूर करना है, जिस साइट के बारे में आप सलाह लेना चाहते हैं उस साइट पर पहुंचकर आपने लोकेशन जरूर मेरे को शेयर करनी है। व्हाट्सएप पे लोकेशन शेयर कर दीजिए, जिससे कि मैं गूगल अर्थ से भी आपकी साइट की डायरेक्शन चेक कर सकता हूँ, क्योंकि कई बार डायरेक्शन में मिस्टेक हो जाती है तो गलती नहीं लगेगी। इसी के साथ साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, हर एक व्यक्ति मेरे को अपनी साइट पर नहीं बुला सकता, क्योंकि डिस्टेंस, दूरी का भी फ़र्क होता है, इसके साथ साथ खर्चा भी बहुत सारा आता है, हर एक व्यक्ति अफोर्ड नहीं कर सकता। इसलिए ऑनलाइन कंसल्टेंसी आप मेरे से ले सकते हैं। अब मैं आपको बार और रेस्टोरेंट के बारे में जानकारी देना चाहूँगा। जो जानकारी मैं आपको देता हूँ वो हमेशा ही आपके अपने फ़ायदे की यानी कि बेनिफिट की जानकारी देता रहता हूँ और अपनी वीडियो में कोशिश करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको दे सकूँ। आपके यहाँ फ्रंट तो साउथ फेसिंग है ही, फ्रंट में जो आपने मेन गेट बनाना है वो साउथ साउथ ईस्ट में। इसी के साथ आपके यहाँ फ्रंट में बरामदा भी बना हुआ है, ये इस तरीके से है। यहाँ पिलर आता है, बीच में लाइन कोई नहीं है, आपको ये जगह भी प्रॉपर पूरी मिलती है। इसी के साथ साथ आप अपनी सीटिंग बाहर भी कर सकते हैं और अंदर तो आपने करनी करनी है। रोड जो बनती है वो रोड ये वाली बनती है। आपने अपने यहाँ पर सीटिंग कहाँ बनानी है, इसी के साथ साथ आपकी अपनी कई मंजिल की बिल्डिंग है, उसके अंदर आपने सिर्फ ग्राउंड फ्लोर पे ही बार bar and restaurant बनाना है। फर्स्ट फ्लोर पर या सेकंड फ्लोर पर जाने के लिए जो स्टेयर्स वाला रास्ता है वो आपका अपना बाहर से ही, फ्रंट से ही बना हुआ है। वो अदर पार्टी को यानी किसी और पार्टी को स्पेस दिया हुआ है। ये स्टेयर्स ऊपर की ओर चली जाती है। इसमें आपने सबसे पहले तो एक स्टोर बनाना है। स्टोर आपका कहाँ होना चाहिए? एज पर vastu स्टोर हमेशा ही साउथ वेस्ट में होना चाहिए। तो ये आपका अपना कंप्लीट स्टेयर्स के नीचे भी और बाहर निकलते हुए भी स्टोर्स बन जाता है। लेकिन स्टोर बनाते हुए आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, आपने यहाँ स्टोर का जो फर्श करना है वो चार छः इंच ऊंचा करना है। फ्लोरिंग हमेशा यहाँ की ऊंची होनी चाहिए। आपको इसके अंदर जो दरवाज़ा लगाना है, यहाँ दरवाज़ा आप ईस्ट में भी लगा सकते हैं, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में, और आप नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में भी लगा सकते हैं। आपको अपने यहाँ पर एक डिस्प्ले के रूप में रैक लगाना है, अलमीरा बनानी है, ये यहाँ आपकी अपनी डिस्प्ले आ जाती है। उसके बाद आपका अपना एल पोजीशन में ये काउंटर आ जाता है। यहाँ ओनर की सीटिंग आ जाती है। कस्टमर कोई बैठना चाहे तो दो चेयर सामने भी आ जाती है। इसी के साथ में आपको अपने यहाँ पे फ्रिज कहाँ रखना है, मैं आपको कहूँगा फ्रिज आप यहाँ रख सकते हैं, क्योंकि आपके यहाँ bar and restaurant का काम है। बार के लिए हमेशा ही फ्रिज जहाँ बार की सर्विस होती है वहीं पर फ्रिज रखा जाता है। इसी के साथ में आप यहाँ पर भी एक काउंटर दे सकते हैं, सर्विस काउंटर। यहाँ आपका अपना स्टाफ आ जाएगा। इसी के साथ साथ आपने एक चीज़ को और ध्यान रखना है, यहाँ पर हो सकता है आपको एक स्टैंडिंग फ्रिज भी लगाना पड़े। यहाँ आपका अपना स्टैंडिंग फ्रिज लग जाता है या फिर स्टैंडिंग फ्रिज आपका यहाँ लग जाता है। ये आपका अपना डीप फ्रिज हो गया, ये स्टैंडिंग फ्रिज आ जाता है। आप इस तरीके से फ्रिज लगा सकते हैं। फ्रिज लगाते हुए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप फ्रिज लगाएंगे तो आपका कोई एक दरवाज़ा, चाहे ईस्ट का चाहे नॉर्थ का, ये बंद हो जाएगा। आपने दरवाज़ा तो एक ही बनाना है। मैं आपको कहूँगा आप दरवाज़ा ईस्ट का ही रखें, नॉर्थ का दरवाज़ा ना बनाएं, क्योंकि नॉर्थ का दरवाज़ा नहीं बनाते तो वेस्ट में यहाँ पर आपकी अपनी सीटिंग आ जाती है। इसी के साथ में आपको अपने यहाँ पर एक किचन का भी स्पेस चाहिए। ये आपका अपना किचन का स्पेस आ जाता है पीछे। यहाँ पीछे जाने के लिए आपका अपना एक दरवाज़ा आ जाएगा। इसी के सामने पीछे आपकी अपनी सर्विस लाइन है, सर्विस लाइन में भी एक दरवाज़ा आ जाएगा। यहाँ आपका अपना पीने का पानी यानी कि वाटर कूलर आपका अपना यहाँ आ जाएगा, ठंडा पानी। इसी के साथ में आपको दो टॉयलेट चाहिए, दोनों टॉयलेट आपके अपनी यहाँ आ जाएंगी, एक आपके अपने स्टाफ के लिए और एक आपके अपनी कस्टमर के लिए। आपको अपने यहाँ पे जो किचन बनानी है ये आपकी अपनी किचन बनेगी। यहाँ पर भी आपको अलमीरा भी बनानी पड़ेगी और साथ में फ्रिज भी रखना पड़ेगा। किचन में यहाँ आपका अपना सिंक आ जाएगा, यहाँ आपका सिंक आ जाता है, यहाँ आपका अपना फ्रिज आ जाता है, ये आपकी अपनी अलमीरा आ जाती है, ये आपकी अपनी स्लैब आ जाती है। स्लैब में यहाँ पर आपका अपना बर्नर वेस्ट वॉल पे, वेस्ट फेसिंग बर्नर आ जाएगा। यहाँ आप अपना ओवन माइक्रोवेव वगैरह लगा सकते हैं। आपके पास जगह बहुत है, ओवन माइक्रोवेव लगाना हो तो आप यहाँ भी लगा सकते हैं, या फिर यहाँ फ्रिज कर देंगे, यहाँ आपका अपना स्लैब आ जाएगी, यहाँ पर आपका अपना रैक आ जाएगा और यहाँ आपका फ्रिज आ गया, ये आपकी अपनी स्लैब बन जाती है, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। क्योंकि आपके यहाँ माइक्रोवेव भी लगाने हैं, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके यहाँ जो खाना आएगा वो खाना आपका बाहर से बना बनाया खाना आएगा, लेकिन उस खाने को आपने अपने यहाँ पर रखने के लिए, स्टोर के लिए भी जगह चाहिए, सर्विस के लिए गर्म करके भी खाना देना है, उसके लिए आपका माइक्रोवेव आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ आपकी अपनी गैस आ जाएगी, यहाँ आपके अपने बर्तन धोने के लिए एरिया बन जाता है, यहाँ आपका अपना एक फ्रिज आ जाएगा, यहाँ आपकी अपनी अलमीरा आ जाएगी, या यहाँ आपकी अपनी अलमीरा आ जाती है, यहाँ आपका अपना फ्रिज आ जाता है। आपको अपने यहाँ पर ये किचन का सेटअप करते हुए इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना है, फर्श का जो स्लोप होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट की ओर। आपके अपने रेस्टोरेंट के मुकाबले किचन का फ्लोर चार छः इंच नीचे हो या आधा इंच नीचे हो, या कंप्लीट साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर स्लोप हो, ये आपने जरूर ध्यान रखना है। आपकी अपनी किचन नॉर्थ वेस्ट में वेस्ट वाल पे आ रही है तो मैं आपको कहूँगा यहाँ पर आप एक या दो एग्जॉस्ट जरूर लगाएं, क्योंकि आपको नॉर्थ में सर्विस लेन मिलती है। आप अपने यहाँ पे पानी की बोरिंग कराना चाहें तो आप यहाँ करा सकते हैं, पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाना चाहें तो यहाँ टैंक भी बना सकते हैं। यहाँ पर टॉयलेट बनाते हुए इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, क्या टॉयलेट का फर्श कभी भी किचन के फर्श लेवल से ऊंचा नहीं होना चाहिए। आप अपने यहाँ पर किचन को पार्टीशन लगा के भी सेपरेट भी कर सकते हैं। यहाँ आपका अपना डोर आ जाता है, जैसे आपको कंफर्टेबल लगे उस तरीके से आप अपनी किचन को सेट कर लें, बना लें। अब मैं आपको बताना चाहूँगा आपने अपने यहाँ पर सीटिंग किस तरीके से करनी है।
क्योंकि आपके यहाँ बार है, बार के अंदर अधिकतर मैंने देखा है कि मेल मेंबर ही अल्कोहल, विस्की, बियर लेना पसंद करते हैं, फीमेल भी लेना पसंद करती हैं, लेकिन एवरेज में मेल मेंबर ज़्यादा है। आप अपने यहाँ पर टेबल्स इस तरीके से लगाते हैं। आपके यहाँ स्पेस के हिसाब से सीटिंग तीन तीन की करनी है तीन तीन की करें, दो की करनी है तो दो की भी आप सीटिंग कर सकते हैं आपके अपने स्पेस के हिसाब से। आप यहाँ पर भी टेबल इसी तरीके से लगाएं और इस वॉल पर भी आप सिंगल टेबल लगा सकते हैं, यानी कि दो मेंबर की सीटिंग। आप अपने स्पेस के हिसाब से, एरिया के हिसाब से, जैसे आपको कंफर्टेबल सेटिंग बने। इसी के साथ मैंने सबसे पहले आपको एक बात कही थी, आप अपने यहाँ पर भी बाहर ओपन एरिया में भी सीटिंग कर सकते हैं, स्टैंडिंग वाले भी और टेबल वाले भी। जैसा स्पेस आपको मिले उस तरीके से आप राउंड वाली टेबल भी लगा सकते हैं। इस तरीके से आप बाहर भी अपने यहाँ पर सीटिंग कर सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूँगा आपने अपने यहाँ पर फर्नीचर किस तरीके से बनाना है। सबसे पहले बाहर का जो फर्नीचर रहेगा वो आपका अपना रेड कलर, मैरून कलर और purple colour, reddish purple, pinkish purple होना चाहिए, ब्लू पर्पल में नहीं आना चाहिए। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। कौन सा colour? Red colour, maroon colour, पिंक पर्पल। इसके साथ साथ आप ऑरेंज कलर भी लेना चाहें, रेडिश ऑरेंज कलर, वो भी आप ले सकते हैं। इसी के साथ साथ रेडिश ब्राउन भी आप ले सकते हैं। आपने अपने यहाँ पर फ्रंट में जो फ्लोरिंग करनी है, जो फर्श करना है, वो रेड कलर आता है, रेडिश ब्राउन आता है। जो कलर मैंने आपको बताए हैं उन्हीं में से कोई भी कलर आ जाए कोई दिक्कत नहीं है। शटर आपके यहाँ लगा हुआ है, शटर के ऊपर कलर भी मैरून ही आना चाहिए, या फिर जो कलर मैंने आपको बताए यही कलर आने चाहिए। हाँ, इनमें एक कलर और ऐड कर सकते हैं आप, पीच कलर, वो भी आपका अपना पिंक कलर के माफी की कलर आता है। इसके साथ साथ आपने किस चीज़ का ध्यान रखना है, सबसे पहले आपने अपने यहाँ फ्रंट के एरिया की धुलाई नहीं करनी है, सिर्फ झाड़ू लगेगी। झाड़ू से ही आप अपने यहाँ बाहर के एरिया को साफ रखने की कोशिश करें। आपको लगता है कोई सामान गिर गया है और उस सामान को आपने क्लीन करना है, पानी डालना पड़ेगा, तो सिर्फ उतने ही एरिया को आप क्लीन करें, कंप्लीट पूरे फर्श की धुलाई ना करें। आपके यहाँ अंदर का setup as per vastu complete अच्छा होने के बावजूद भी, अच्छा कस्टमर आते हुए भी, अच्छी इनकम होते हुए भी आपका अपना रेस्टोरेंट साउथ फेसिंग है और आप अपने यहाँ पर फ्रंट के हिस्से की हर रोज धुलाई करते हैं, एक बार नहीं दो बार, एक बार सुबह एक बार रात को। तो मैं आपको कहूँगा आप अपने यहाँ पर यहाँ से कमाया हुआ पैसा अपने घर खर्चे के लिए तो ले जा सकते हैं, सेविंग के लिए नहीं ले जा सकते हैं। आप मेहनत कर रहे हैं, आपकी मेहनत आपके काम आएगी। किस तरीके से बाहर के एरिया की धुलाई नहीं करने से। जो व्यक्ति साउथ फेसिंग में फ्रंट के एरिया की धुलाई करता है उसके सिर के ऊपर हमेशा ही कर्ज चढ़ा ही रहता है, कभी भी कर्ज उतरने में नहीं आता। आप अपना कर्ज उतारना चाहते हैं तो आप अपने यहाँ फ्रंट के एरिया की धुलाई बंद कर दीजिए, आपका कर्ज और बढ़ना बंद हो जाएगा और आहिस्ता आहिस्ता करके कर्ज उतरता ही चला जाएगा। ऐसा मेरा अपना अनुभव कहता है। आप कुछ समय के लिए धुलाई बंद कर दीजिए, आपका अपना वर्क बहुत बढ़िया हो जाएगा। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अंदर के कलर स्कीम के बारे में। आपने जो ईस्ट में सीटिंग बनानी है वो ग्रीन कलर और ब्राउन कलर की बनानी है, यानी कि हरा रंग और ब्राउन कलर।
इसके साथ में जो आपकी सीटिंग वेस्ट की ओर आएगी, नॉर्थ की ओर आएगी, वो complete seating sky blue colour आ सकती है, ग्रे कलर आ सकती है, वाइट कलर आ सकती है, लाइट ऑफ वाइट कलर आ सकती है। इस तरीके से आप अंदर की सीटिंग करें। जो काउंटर की सीटिंग है वो भी आपकी अपनी red colour, pink colour, peach colour, light brown colour, orange colour, off white colour की फ्रंट की आपकी काउंटर की सीटिंग आएगी। ये मैंने आपको सेटअप बताया रेस्टोरेंट और बार के बारे में। आपने अपने यहाँ पर किचन में और पीछे टॉयलेट के एरिए में भी, और जो आपका अपना किचन का कंप्लीट एरिया है उसके अंदर जो कलर करना है वो स्काई ब्लू कलर या ग्रे कलर आपने करना है। पीछे गेट के ऊपर आपने स्काई ब्लू कलर करना है। ये गेट आपका ब्राउन भी हो सकता है, स्काई ब्लू भी हो सकता है, लेकिन ये जो गेट है आपका अपना ग्लास का है तो कोई दिक्कत है ही नहीं, और आपका अपना वुड का है तो ब्राउन आ जाएगा, और स्टील का है तो कोई दिक्कत नहीं है, स्टील में तो स्टील कलर आएगा ही। आपने अपने यहाँ पे मंदिर कहाँ बनाना है? मंदिर आप साउथ ईस्ट कॉर्नर से नॉर्थ ईस्ट तक इस हिस्से में आप कहीं भी आप अपना मंदिर बना सकते हैं। पीने का पानी आपका यहाँ आ ही जाता है। इलेक्ट्रिसिटी आपकी अपनी साउथ ईस्ट में ईस्ट वॉल पे इस हिस्से में इलेक्ट्रिसिटी आ जाती है, यहीं पर आपका अपना इन्वर्टर आ जाता है। लाइटिंग की जहाँ जितनी आपको आवश्यकता है उस तरीके से आप अपनी लाइटिंग की फिटिंग करें। ये मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी bar and restaurant के बारे में। मैं आपको कुछ खास बातें बताना चाहूँगा। मेरी अपनी यूट्यूब चैनल के ऊपर डेढ़ सौ से ज़्यादा वीडियो है, अलग अलग टॉपिक के ऊपर वीडियो है। आप यदि परेशान हैं तो आप मेरी वीडियो पाँच सात दस वीडियो ज़रूर देखें, आपको ये समझ में आ जाएगा कि आपके यहाँ कहाँ क्या कमी है। आप मेरे से सलाह लेना चाहते हैं तो आप अपने यहाँ का लेआउट भेज के या वीडियो बना के मेरे को भेजें और आप मेरे से ऑनलाइन सलाह ले सकते हैं। आप अपनी साइट के प्रति कोई वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप निसंकोच होकर वीडियो बनवा सकते हैं। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में एक बार फिर एक और नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।